चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताता हूं कि, कि जिओ का रिचार्ज आप खुद करके कैसे पचास रुपये की बचत कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर है आपके पास एटीएम कार्ड और जियो का सिम, एक एंड्रॉयड मोबाइल, तो आप आसानी से अपने मोबाइल से खुद recharge करके जिओ का रिचार्ज पर पचास रुपये की बचत कर सकते हैं। आपका रिचार्ज पचास रुपये कम में होगा। दुकान से करवाते होंगे तो पूरे रुपए आपको पे करने पड़ते होंगे। तीन सौ निन्यानवे इससे या इससे अधिक का कोई भी रिचार्ज प्लान करवा लेते हैं तो आपको टोटल रुपए देना पड़ता होगा, एक भी रुपये दुकान वाला नहीं छोड़ता होगा। अगर आपके पास है एटीएम कार्ड तो आज इस वीडियो को पूरा देखना और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप पचास रुपये कम में अपना recharge खुद से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल DV tech India को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ नीचे रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको मिल सके सबसे पहले, और वीडियो को लाइक तो ज़रूर कर देना। तो चलिए दोस्तों, इसके लिए होना चाहिए आपको फ़ोन में my Jio app, जो अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो प्ले स्टोर से जाकर आप my Jio app डाउनलोड कर लीजिए, या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर क्लिक करके आप my Jio app डाउनलोड कर सकते हैं। My Jio app open कर लेंगे। My Jio app ओपन हो जाने के बाद आपको नीचे क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे पहले देख लेंगे आपके पास वाउचर अवेलेबल है या नहीं, जिससे आपका रिचार्ज पचास रुपये कम में होगा वो वाउचर अप्लाइड होने पर। जो मुझे तो तीन चार बार मैंने recharge करवाया तो मतलब खुद किया अपने एटीएम कार्ड से, तो मुझे हर बार चार आठ आठ वाउचर मिले थे, जिनमें से किन किस कुछ वाउचर मैंने यूज कर लिए हैं और मेरे पास सत्ताईस वाउचर अवेलेबल भी हैं। चलिए हम देख लेते हैं। आपको जाना है अपने my Jio app में और नीचे ये माई वाउचर का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे, चेक कर लेंगे माई वाउचर। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, कैशबैक रेट पचास वाले मेरे पास सत्ताईस वाउचर अवेलेबल हैं, जिनमें से मैं एक वाउचर एक recharge पर अप्लाई कर सकता हूँ। इसी से मुझे पचास रुपये कम में recharge होगा। तो अब इन्हें अप्लाई कैसे करना है, कैसे recharge करेंगे, ये recharge कब काम करेगा। डायरेक्टली अगर एटीएम से आप recharge करते हैं तो काम नहीं करेगा। तो चलिए इस इसके बाद आ जाएंगे recharge पर। यहाँ पर ये लिखा हुआ है recharge, recharge पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आपके सामने हो जाएंगे प्लान शो कि आप कौन सा प्लान लेना चाहते हैं। तो डेढ़ जी बी प्रति डे या इससे अधिक का कौन सा प्लान, मैं तीन सौ निन्यानवे वाला प्लान सेलेक्ट कर लेता हूँ, डेढ़ जी बी प्रति डे वाला, और प्लस दस रुपये अब जो iuc charge लगता है, तीन सौ निन्यानवे प्लस दस तीन सौ चार सौ नौ रुपये पे करना होगा, उसमें से पचास कम होंगे। इसे सिलेक्ट हो जाने के बाद ऑलरेडी सिलेक्ट है। इसके बाद नीचे आएंगे, बाय के एक्शन पर क्लिक करेंगे ऑप्शन पर।
बाय पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आप देख सकते हैं दोस्तों आपके पास पेमेंट ऑप्शन आ जाएंगे। किसके थ्रू आप पेमेंट करना चाहते हैं, अगर आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी यूज करते हैं तो इससे भी पे कर सकते हैं, जिससे आपको पचास रुपये कम पे करना पड़ेगा। ऊपर दिया हुआ है, इससे पहले ध्यान देने की बात, अभी आप देख पा रहे होंगे शो हो रहा है चार सौ अमाउंट पेएबल, टोटल अमाउंट चार सौ नौ कॉर्नर में शो हो रहा है। अब इसे में पचास रुपये कम कैसे होगा, तो आपको यहाँ पर अप्लाई discount वाउचर इधर लिखा हुआ है अप्लाई, इस पर अप्लाई पर क्लिक करेंगे। अप्लाई पर क्लिक कर देने के बाद आपका वाउचर शो हो जाएगा। यहाँ पचास रुपये पर क्लिक करके अप्लाई कर देंगे। अब आप देख पा रहे होंगे तीन सौ उनसठ रुपये माइनस पचास वाउचर अप्लाई हो चुका है, जिसका पचास रुपये माइनस हो गया है। तीन सौ उनसठ रुपये हमें पे करना है और हमारा प्लान था चार सौ नौ रुपये का, तीन सौ निन्यानवे प्लस दस का। अब इसके बाद आपको एटीएम की डिटेल कहाँ डालनी है, कैसे पे करना है, तो नीचे दिया हुआ है डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड, इस पर कर देंगे क्लिक। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको डाल लेना है फर्स्ट में कार्ड नंबर, नीचे एक्सपायरी डेट और month expiry, month expiry year और सीवीवी कोड। मैं आपको भरकर दिखा देता हूँ। आपके फर्स्ट साइड में एटीएम के जो चौदह या सोलह डिजिट का कार्ड नंबर होता है वो यहाँ डालकर दिख डालना होगा, जिसे मैं डालता हूँ। तब तक के लिए वीडियो को पॉज कर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि मैंने अपना कार्ड नंबर और expiry month, expiry year, CVV code और अपना नाम सब कुछ जो कार्ड होल्डर यहाँ दिया हुआ है, नाम ऑन the card, जो कार्ड पर नाम पड़ा हुआ है वो कार्ड पर नाम डालना है। मैंने अपनी सारी डिटेल फिल कर ली है। इसी तरह आपको भी अपने एटीएम कार्ड की सारी डिटेल फिल कर लेनी होगी। उसके बाद यहाँ नीचे दिया हुआ पे, यहाँ पे पर क्लिक करेंगे। पे पर क्लिक करते ही आपके जो एटीएम बैंक में जो आपका नंबर ऐड है, मोबाइल नंबर, उस नंबर पर एक आ जाएगा वन टाइम पासवर्ड ओटीपी, जिसे आपको इस पर पे पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको वहाँ पर ओटीपी फिल करना पड़ेगा। ओटीपी फिल कर देने के बाद आपका recharge सक्सेसफुल हो जाएगा। ध्यान रखें दोस्तों, आपके अकाउंट से इसमें कोई छेड़खानी नहीं होती है। आप सोचते हो कि आपके अकाउंट से कोई ज़्यादा पैसे कट जाएं या कम, आपका बिल्कुल अकाउंट सिक्योर है, आपके अकाउंट के साथ कोई छेड़खानी नहीं हो सकती। जितना का पेमेंट करेंगे उतना ही आपके अकाउंट से रुपए कटेगा। तो इसी तरह दोस्तों आप अपने आप खुद recharge कर कर एटीएम कार्ड से पचास रुपये हर recharge पर बचा सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं फ़िलहाल recharge नहीं करता करूँगा क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास अभी प्लान मेरा है, मैंने recharge कर रखा है। मैं तो बस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं दोस्तों। Bye bye.